दहेज नहीं लेके आओगी तुमको हम रखेंगे तुम्हारे सामने में दूसरी साधी करूँगा हमने का ठीक है हमको जैसे तैसे अपने घर में रहने दीजी मेहनत मजूरी करके खाएंगे अपने बच्चे को पालेंगे लेकिन मुझे यहां से मत निकाले लेकिन फिर भी मेर मेरे ससुराल वाले मेरे पती ने मुझे नहीं मलब मुझे नहीं माना उन्होंने मेरे सामने अपनी दूसरी साधी करके घर में लाये दहेज के साथ फिर मैं छे महिना उनके घर में थी इंतिजार करती रही बोली तुम नोकरानी की तरह रहोगी अपने का ठीक नोकरानी ही सह छे महिने बीद गए तुमको खर्चा देंगे नहीं दिया फिर वो सब बंबे लेकर अपनी बीबी को चले गए बच्चे को मैंने 22 दिन का बेटा था मैंने माठा फिला के पाला